जारकन में मौसम का मिजास एक बार फिर बदल चुका है राजधानी राची समेत पूरे राची में इंदिनों मौसम में बदलाओ देखने को मिलेगा पश्मी विक्षोब के कारण राची समेत कई जिलों में बारिश हो रही है राची में बीती रात से ही लगातार बारिश हो इन जिलों के लिए विभाग ने औरेंज अलर्ट जारी किया है जबकि गुमला, लोहडगा, राची, कोडर्मा, हजारी बाग में ओला ब्रिस्टी की संभावना वैक्त की गई है इस दोरान ओला ब्रिस्टी के साथ-साथ इन जिलों में वजरपात की भी चेतावनी जारी की गई है जबकि अन्य जिलों में वजरपात के साथ-साथ बारिश की संभावना वैक्त की गई है 14 और 15 फर्वरी को राजी के अलग-अलग हिस्सों के लिए बारिश की संभावना जताई गई है इसमें मुखे रूप से राजी के उत्तर पश्रमी, मद्य और उत्तर पूर्वी जिले शामिल है जहां 15 फर्वरी तक बारिश की संभावना है अचानक राची और जहारखंड के कई शहरों का मौसम बदल गया है बारिश हो रही है कल रात में बजरपात के साथ बहुत देर तक बारिश होती रही है और सुबह से यह सिलसिला फिर शुरू हो गया है जैसे कि पहले ही मौसम पुर्मानमान केंदर राची ने ये बुलेटन जारी किया था और एलो अलर्ट के रूप में इसको इंडोर्स किया था कि 12 से 16 फर्वरी तक जहारखंड में शुरूआत तो मद जहारखंड से होगी जिसमें जात्राची भी आता है और ये सिलसिला धीरे धीरे अलग-अलग शहरों में फैल जाएगा कारण पच्छमी भी छोब बताया जाता है आप देखें कि आसमान में गहरे काले बादल चाये हुए हैं और पुरा शहर धुन्द से ढखा हुआ है और इस धुन्द के साथ साथ अब बारिश भी शुरू हो गई है और बारिश का सिलसिला जो है आने वाले दो तीन दिन तक चलेगा और जिस तरह की धुन्द है मुझे लगता है कि विमान परिचालन पर भी इसका बुरा असर पढ़ना सौभाविक है और आगे के पुरवानुमान की करें तो कल ही एक पुरवानुमान दिल्ली के आईमडी ने जारी किया है जिसमें कहा गया है कि ला नीना का जो असर है वो अब थोड़ी दिनों के पारिश भी होगी और गर्मी भी कम पड़ेगी इस बजरपात के परती भी चेतावनी जारी की गई है लो अलर्ट जारी किया गया है खासकर कि ग्रामी इलाकों में खुले में ना जाएं पेड़ों के नीचे कभी भी पनाह न लें कैमरामें राजा के साथ में शहनवाज और प्रेस करें बेल आइकोन न्यूस लवन भारत सच है तो दिखेगा